हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम सिर्फ बात करेंगे ओनली टू stocks जिसमें काफी टाइम के बाद हमें एक अच्छे वाला ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। और दूसरा, आप यहाँ पे निफ्टी में जैसे बैंक निफ्टी कल वीकली ऑप्शन की एक्सपायरी है तो कल आप जरा ध्यान से ट्रेड कीजिए। यहाँ पे आप देखिए कि निफ्टी का ये जो जो चार्ट है तो एक बार फिर से ऊपर से यहाँ पर सेलिंग प्रेशर हमें देखने को मिल रहा है। और जब भी देखिए कभी गैप अप ओपन होता है तो गैप अप के बाद एक चीज हमेशा देखिए, अगर वो गैप अप सस्टेन नहीं हो रहा तो वहां पे तुरंत आपको एग्जिट कर जाना चाहिए, या फिर अपना किसी ने अगर बीटीएसटी लिया हो तो प्रॉफिट बुक करके निकलना चाहिए। और ट्राई हो सके तो आप सेल साइड भी व्यू लेके चल सकते हो जब तक कि डे हाई द्वारा क्रॉस नहीं हो जाता। तो जब कभी भी गैप अप ओपन होता है तो कुछ ऐसे आप ट्रेड प्लान कर सकते हो। और डायरेक्ट बात करते हैं हम हमारा फर्स्ट Breakout Stocks. जो फर्स्ट ब्रेकआउट स्टॉक है, पहले आप इसका वीकली चार्ट देखिए। स्टॉक का नाम यहाँ पे देख लीजिए, मुकुंद लिमिटेड। ये स्टॉक आप अगर आपको याद होगा तो ये स्टॉक मैंने chart of the week में भी डिस्कस किया था और यहाँ पे ये ब्रेकआउट से जस्ट पहले आपके साथ ये डिस्कस किया था। उसके बाद मोमेंटम भी आया था, ये स्टॉक 185 तक गया, वापस फिर ये नीचे आ गया था। इस कैंडल पर आपको मैंने ये वीडियो बनाया था, तो वापस फिर वहीं तक ये प्राइस आ गया। और ये आप अगर आप लेवल देख रहे हो तो ये 2022 के लेवल है और जो कि अब फिर से इसमें ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। और इसका आप एक और पहले डेली का चार्ट भी देखिए, थोड़ा सा आपको और इजी समझाएगा कि प्राइस देखिए यहाँ से ऊपर गया और धीरे धीरे ये प्राइस राउंडिंग पैटर्न बनाकर वापस फिर से गया। तो अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस तो इसमें स्टॉप लॉस यही है 150 का शॉर्ट टर्म ट्रेडर के लिए। और आज इसमें फिर से काफी अच्छा वॉल्यूम देखने को मिल रहा है और काफी अच्छी बुलिश कैंडल बनी है, तो इसमें कंटिन्यू मोमेंटम अभी कुछ डेज रह सकता है, तो शॉर्ट टर्म भी इसमें मोमेंटम रह सकता है। साथ में अगर ये स्मॉल मिड कैप और मार्केट भी साथ देता है तब। और दूसरा देखिए कि जैसे आप मेरी वीडियो रेगुलर देखते हो तो मैं वीडियो हमेशा लर्निंग पर्पज से आपके साथ शेयर करता हूँ, कभी भी ऐसी वर्डिंग नहीं बोलता कि जैसे एक सज्जन ने कमेंट किया था कल की वीडियो में कि आपकी वीडियो में उतना मजा नहीं आता देखने को, आप साथ वाली वीडियो जो साथ वाले जो इस मार्केट से हैं उनकी वीडियो देखो, वो कैसे बोलते हैं, कैसे देखते हैं, कैसे वो बात करते हैं। तो देखिए मुझे वैसी बात नहीं करनी आती, क्योंकि उनकी बातें क्या होती है मैं आपको बताता हूँ। फॉर एग्जाम्पल अगर वो इस वीडियो में अगर ब्रेकआउट बोलना तो ये एक पोटेंशियल ब्रेकआउट है, बहुत बड़े वाला ब्रेकआउट है, इसको मिस नहीं करना चाहिए, ये आसमान की ऊंचाइयों को छू जाएगा, यहां से ये कंटिन्यू चलता जाएगा, बहुत बड़े वॉल्यूम है, मैसिव बाइंग आ रही है और ये पॉजिटिव न्यूज है, इसमें इतनी अच्छी स्टेक इंक्रीज हो रहा है। तो ये सब ऐसी मतलब आपको क्या है कि इतना मतलब बढ़ा चढ़ाकर इतना ओवर एक्टिंग करके आपको बोलेंगे कि आपको भी कॉन्फिडेंस आ जाएगा, आप कुछ नहीं देखोगे चार्ट को, चार्ट क्या बोल रहा है, बाद में भले ही ट्रेंड चेंज हो रहा हो आप उसको होल्ड करते रहोगे, आप बोलोगे नहीं सर ने बोला था बहुत बड़ा ब्रेकआउट है, यहाँ से टू एक्स हो जाएगा, थ्री एक्स हो जाएगा। तो ये सब फिर आपके माइंड में आपको चार्ट नहीं घूमता, आपके माइंड में वो बातें घूमती है कि ये बोला गया था। क्या आप बात, क्या आप इस बात से एग्री करते हो? तो कमेंट करके जरूर बताना। तो कभी भी मेरी बात हो या किसी की बात, कभी किसी कभी आप सोशल मीडिया में देखते हो या यूट्यूब पे देखते हो, कहीं भी देखते हो, किसी की बातों से प्रभावित होकर स्टॉक को एंट्री मत कीजिए, उसमें बाय मत कीजिए, क्योंकि उसमें फिर आप क्या करते हो, इमोशनली बाय कर लेते हो, अपना 90% एक ही स्टॉक में लगा लेते हो। अगर मैंने यहाँ बोल दिया ये टू एक्स हो जाएगा, थ्री एक्स हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, तो आप उसमें ज़्यादातर कैपिटल उसमें लगा देते हो। बट मैं हमेशा आपको कहता हूँ कि अपनी कैपिटल को डिवाइड करके चलिए मैक्सिमम stocks में, भले ही आप स्विंग ट्रेड कर रहे हो या अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर रहे हो। तो इसलिए हमेशा चार्ट पर फोकस कीजिए, चार्ट पर लर्निंग कीजिए। तो इसके टारगेट से पहले देखिए, मैं जैसे मैंने अब जैसे मैंने टेलीग्राम पर भी आपके साथ कोई लेवल शेयर करता हूँ बाई के लिए, जैसे ये मैंने रतन इंडिया का चार्ट शेयर किया था, तो मैं साथ में आपको चार्ट डाल देता हूँ, साथ में जो भी उसमें कुछ लॉजिक दिखाई देता है तो वो लॉजिक आपके साथ डाल देता हूँ। तो चार्ट को, चार्ट पर देखकर अगर आपको सही लगता है, जैसे 55 के लेवल पर डाल दिया था रतन इंडिया, तो अगर आपको चार्ट पर देखकर सही लगता है तो आप बाई कीजिए, चार्ट अगर आपको सही नहीं लगता है तो मत बाई कीजिए। आपको पर्पज ये होना चाहिए कि यस चार्ट पे कॉन्फिडेंस आ रहा है, साथ में उसके फंडामेंटल देखिए, आपको ओके लग रहा है तो आप बाई कीजिए। मैं आपको रतन इंडिया का चार्ट भी दिखा देता हूँ। तो ये जैसे मैंने आपको 55 के लेवल पर रिकमेंड किया था, अभी प्राइस हो गया देखिए 62। तो ये प्राइस देखिए वहां से वन साइडेड चलता गया। तो ये आपको मैंने चार्ट मेंशन किया था क्यों यहाँ पर ब्रेकआउट है। तो अगर ये मान लीजिए प्राइस ये फिर से कभी 55 द्वारा फिर इस लेवल पे आ जाता है तो वहां पर भी बाय कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर इसका एक मेजर स्ट्रेस है जहाँ पे ये शायद परेशान कर सकता है। तो साथ में मैं आपको पूरा लाइन भी दिखा देता हूँ कि कौन सा रेजिस्टेंस है, कौन सा सपोर्ट लाइन है। तो ये हम रतन इंडिया आज के वीडियो में कवर नहीं कर रहे, मैं जस्ट आपको एग्जांपल बता रहा था। तो फ्री टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो बस मेरा पर्पज यही है कि मुझे ऐसी हवाबाजी बातें नहीं करनी आती, ओवर एक्टिंग बातें नहीं करनी आती। मेरा पर्पज रहता है कि आपको सिखाने का। तो जिसको देखिए मेरा बातें समझ नहीं आती है या किसी किसी वीडियो में मैं बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा लर्निंग समझा देता हूँ ज़्यादा ही, तो उनको फिर मेरी वीडियो समझ नहीं आती, उनके सिर से ऊपर से सारी बातें निकल जाती हैं कि क्या समझा रहे हैं कुछ नहीं पता। तो अब बात करते हैं मुकुंद लिमिटेड की। ये इसमें देखिए अगर आप टारगेट रखना चाहते हो तो टारगेट कुछ आप इस तरह भी प्लान कर सकते हो। अगर आपका ये स्टॉप लॉस रखते हो 150 का, तो आपका नियरेस्ट टारगेट तो यही बनता है देखिए 200 का। तो आपको इसमें क्या करना है कि अगर आपको थोड़ा डिप मिल जाए तो वहाँ बाई कीजिए, और थोड़ा बड़े टारगेट के लिए आपको इसको रखना है तो 225 260 तक ये आप टारगेट लेके चल सकते हो।
और डेली के चार्ट पे आप देख सकते हो कि इसके कुछ टाइम पहले रिजल्ट भी आए थे, तो रिजल्ट इसके ठीक ठाक थे और उसके बाद से प्राइस फिर से अप मूव वापस इसने बॉटम बनाकर प्राइस चलता गया और आज की डेट में भी वॉल्यूम काफ़ी अच्छे हैं। तो ये था हमारा फर्स्ट स्टॉक। सेकंड स्टॉक की बात करते हैं। सेकंड जो स्टॉक है इंडियन होटल, ये स्टॉक भी देखिए मैंने आज आपको वैसे डाल दिया था वहां पर। इसका पहले आप ये देखिए वीकली चार्ट देखिए पहले, और इसमें आप देखिए मैं आपको समझाता हूं अभी डेली के चार्ट पर कि इसमें एक तो चैनल ब्रेकआउट है, रेजिस्टेंस ब्रेकआउट है, इनसाइड बार ब्रेकआउट है, फ्लैग ब्रेकआउट है, बॉक्स बॉक्स ब्रेकआउट है। तो इसमें आपको एक ही चार्ट में काफी Chart Patterns देखने को मिल जाएंगे। तो इसमें देखिए मेरा पर्पस फिर वही है कि आपको लर्निंग सिखाना, लर्निंग के साथ आपकी अर्निंग हो जाए उससे और बढ़िया क्या हो सकता है। तो यहाँ पे अब बात आते हैं डेली के चार्ट पे। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले ये फ्लैग पैटर्न कैसे यहाँ पर ये वन साइड गया, उसके बाद देखिए प्राइस यहाँ पर वन साइड होता गया, ये चैनल बन गया तो चैनल का ब्रेकआउट है, इसको आप बॉक्स कह सकते हो, एक बॉक्स बन गया, बॉक्स का यहाँ पर ब्रेकआउट है। इनसाइड बार यहाँ पे देखिए ये एक डेली की कैंडल बनी और यहाँ पर दो कैंडल इनसाइड बनी। उसके बाद जैसे मदर कैंडल का ब्रेकआउट हुआ उसमें उसके बाद देखिए कैसे इसने रेजिस्टेंस को भी ब्रेक कर दिया। तो इसमें भी ये देखिए ये यहाँ पर ऑलरेडी थ्री टाइम्स टच कर चुका था। इस स्टॉक में भी अगर आपको डिप मिलता है तो डिप में भी बाय कर सकते हो। टारगेट ऑलरेडी मैंने आपको टेलीग्राम पर डाले हैं शॉर्ट टर्म के टारगेट, तो टारगेट के लिए आप इसमें बने रह सकते हो। और आपने इसका एग्जांपल देखना है तो इसी सेक्टर का एक स्टॉक आप देखिए, मैंने अभी टू वीक्स पहले chart of the week में दिया था ई एच लिमिटेड। तो इसमें भी देखिए आपको Multiyear ब्रेकआउट का एक्सप्लेन किया था। यहाँ पर आप देख सकते हो ये मंथली चार्ट इसका ये देखिए और वीकली चार्ट देखिए। तो इसमें भी आप देखिए कि यहाँ पर प्राइस सेम वैसे ही था, फ्लैग पैटर्न था, और उसके बाद ये देखिए प्राइस 220 से लेकर अभी 242 प्लस हो चुका है। तो वैसे ही अभी इंडियन होटल में देखने को मिल रहा है, तो आप इंडियन होटल में अभी फोकस कर सकते हो। बाकी सारे जो होटल के stocks हैं उनमें भी देखिए मोमेंटम आ रहा है। लेमन ट्री को देख सकते हो, बट मैं सिर्फ आज आपको Breakout Stocks जिसमें अभी फ्रेश ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है तो वो आप देख सकते हो। तो इसमें भी देखिए फ्रेश ब्रेकआउट है, ब्रेकआउट रीटेस्ट भी हो रहा है, तो यहाँ पर भी आपको देखिए लर्निंग सीखने को मिलेगी। तो इसलिए मेरा पर्पज यही रहता है आपको वीडियो में कि आपको ज़्यादा मैक्सिमम आपको सीखने को मिले, सो that कि आप भी किसी की बातों में ना आकर आप खुद से डिसीजन ले सकें कि यस चार्ट क्या बोल रहा है, और साथ में फंडामेंटल उसके चेक आप कर सकते हो। चार्ट अगर ओके है, फंडामेंटल ओके है, तो उसको आप एंट्री कर सकते हो। और बात करें अगर आपने इसमें शॉर्ट टर्म के स्टॉप लॉस रखना है तो शॉर्ट टर्म स्टॉप लॉस इसमें रहेगा बिलो 390 का, जहां से ये रिवर्स हुआ है अभी, क्योंकि इसके नीचे चला गया तो फिर और ये स्लो साइड वे हो जाएगा। टारगेट मैंने आपको ये टेलीग्राम पर आज डाल ही दिए हुए हैं, तो ये आप यहाँ पे देख सकते हो।
ये यहाँ पर मैंने चार्ट डाल दिया हुआ है, मैं साथ में ट्विटर पर भी डाल देता हूँ, तो आप मुझे ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हो। और ये फ्री टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट में पिन कर दिया हुआ है, तो उसमें आप लिंक पर क्लिक करके ज्वाइन करें। काफ़ी चैनल मेरे नाम से भी फेक बने हुए हैं, तो उन पर आप इंटर मत हो जाना, तो लिंक पर क्लिक कर कर ही इंटर कीजिए। तो आज मुझे बताइए कि आज की वीडियो से आपको क्या सीखने को मिला, कमेंट करके जरूर बताना। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, नहीं अच्छा लगे तो डिसलाइक कर देना। चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।